Hello students, I am Aarti and I heartily welcome you all to my YouTube channel Arti Education World. My dear students, आज की इस वीडियो में हम आपकी class 7 की क्या इंग्लिश की वर्कशीट, वर्कशीट नंबर 4 पढ़ने वाले हैं, जिसकी डेट है 19th of April 2021। My dear students, आज की जो आपकी वर्कशीट आई है, आपकी जो बुक है उसका जो चैप्टर है 3 क्वेश्चंस, उससे ये आपकी वर्कशीट आई है। चैप्टर का नाम क्या है? 3 क्वेश्चन, ठीक है। और चैप्टर लिखा किसने है? वो हैं ये साहब, इनका नाम है लियो टॉल्स्टॉय। तो चलिए बच्चों, आप समझ लीजिए पहले स्टोरी, फिर हम यहाँ पे ये कैरेक्टर्स करेंगे। ये जो आपको दिखाई दे रहा है ना, यहाँ पे हम कैरेक्टर्स करेंगे जब आपको स्टोरी समझ आ जाएगी। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले स्टोरी को अनफोल्ड करते हैं कि स्टोरी में है क्या। देखिए यहाँ पे देखिए, complete the summary of the story. Story की जो, जो कहानी की जो समरी होती है, सारांश, उसको पूरा करते हैं। और जो हिंट दिए गए हैं इस क्लाउड में, देखिए ये देख रहे हो ना, एक क्लाउड यानी कि बादल सा दिया गया है और इसमें कुछ हिंट दिए गए हैं, उनकी हेल्प से हम इस वर्कशीट को पूरी करेंगे। ध्यान से सुनिए और समझिए, समझने की कोशिश करिए, तभी समझ में आएगा। Once there was a king, एक बार एक राजा था। किंग मतलब राजा, वंस यानी कि एक बार। हु बिलीव्ड, जो विश्वास करता था, बिलीव होता है विश्वास करना, बिलीव्ड यानी कि विश्वास करता था, that he would not fail, कि वो कभी भी असफल नहीं होगा। तो फेल केवल आपका क्लास में फेल नहीं होना, किसी भी काम में अगर हम सफल नहीं हो पाते तो उसको फेल ही बोलते हैं। If he knew what was the, अगर वो जान जाए कि क्या है, तो इसमें से पता है कौन सा भरना है, इसमें भरना है ये वाला, ये वाला आ जाएगा आपका फर्स्ट। तो ये आपका जो दूसरे नंबर का है यहाँ पे भर देंगे। What was the right time for every action. बच्चों मैं अभी तो आपको यहाँ पे बता रही हूँ, आंसर्स इसके बाद में बता दूंगी कहाँ पे। ये आप मान के चलिए ये आपका पहला पैराग्राफ है। फिर आगे who were the dash to be with and, और कौन वो क्या है, राइट पीपल है ना। Who were the right people to be with, कि जिनके साथ हमें रहना चाहिए। तो ये दूसरे नंबर पे जो आपका तीसरा ऑप्शन है ये आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या भरा, भरा जाएगा आपका तीसरे वाला। यहाँ पे आपको दूसरा भरना था, यहाँ पे आपको तीसरे वाला भरना है। What was the dash to do, और कौन सी वो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं जो हमें करनी चाहिए। तो ये आपका नंबर 3 पे है, यानी कि जो आपका पहला वाला है यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। जो मैं लिख रही हूँ ये नहीं लिखना आपको, आपको ये लिख रहे हैं, ये जो ऑप्शंस यहाँ पे दिए गए हैं, ये जो नीचे इस क्लाउड में लिखे गए हैं ना, तो इस चीज़ को आप यहाँ पे भर देना। ही प्रोक्लेम्ड, और उन्होंने ये बताया, ये घोषणा की that he would give a to the person who can answer three questions, और उन्होंने ये घोषणा की कि वो उसे एक बड़ा रिवार्ड देंगे। तो ये जो नीचे वाला है आपका, इसमें आप भर देंगे, ये हो जाएगा फोर, यानी कि ये आ जाएगा यहाँ पे फोर में फोर, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा अ ग्रेट रिवार्ड, यहाँ पे आपको क्या भरना है, ग्रेट रिवार्ड, ठीक है। ये आप आपका हो गया। चलिए अब आगे देखते हैं। मैनी पीपल केम, बहुत सारे लोग आए। And all the answer answers given by them were, और जो भी उन्होंने आंसर दिए वो कैसे थे, वो सेटिस्फाइड थे या डिफरेंट थे या डिगिंग थे। तो इसमें आएगा डिफरेंट, तो ये आ जाएगा पहले वाले का आंसर, यानी कि इसमें आपको क्या भरना है, मैं आपको भर के बता देती हूँ इसमें क्या भरना है। तो पहले वाले में आ जाएगा उन्होंने बहुत सारे आंसर दिए लेकिन वो सभी क्या थे, डिफरेंट। स्पेलिंग आप ये देखिए बच्चों, यहाँ पे, यहाँ पे जहाँ पे निशान लगा रही हूँ यहाँ पे आप भरेंगे D I double F E R E N T, तो यहाँ पे डिफरेंट आ जाएगा। The king was not at all satisfied, जो राजा था वो बिल्कुल भी सेटिस्फाई नहीं था, यानी कि संतुष्ट नहीं था। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, S A T I S F I E D, satisfied. राजा बिल्कुल भी संतुष्ट नहीं था। He went hermit seeking answers, उसने हर्मिट, हर्मिट को बुलाया, किसको, साधु को बुलाया आंसर पता करने के लिए। The hermit was digging the ground, जो हर्मिट था वो क्या कर रहा था, वो वो जो है ज़मीन को खोद रहा था। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका डिगिंग। ये कहाँ से लिख रही हूँ बच्चों मैं, ऑप्शन आपके यहाँ पे दिए गए हैं। तो जो आपका डिगिंग है ये तो तीसरे में आएगा, ये आपका पहले वाले में आएगा, ये आपका दूसरे में आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको कर लेंगे। अब आ जाते हैं आगे, मैं आपको लिख के दे, दे दूंगी नीचे, आप उसकी हेल्प से कर लेना, अभी तो आपको मैं ऐसे ही बता रही हूँ। तीसरा स्टैंजा ये है। तीसरे में देखिए आप, तीसरे में क्या है, the hermit greeted the king. अब वो राजा आया, उसने किंग को, जो राजा था, जो सॉरी राजा नहीं आया, वो हर्मिट, वो जो साधु था वो आया और उसने राजा को ग्रीट किया, यानी कि उसको नमस्कार करी। एंड कंटिन्यू डिगिंग, और फिर से उसने खोदना शुरू कर दिया। The king repeated his questions but the hermit did not answer. राजा ने अपने क्वेश्चंस को फिर से रिपीट किया लेकिन हर्मिट ने कोई उत्तर नहीं दिया। The king help the hermit, जो किंग था, जो राजा था, उसने साधु की मदद की। इन डैश, किस चीज़ में मदद की, तो इसमें आएगा डिगिंग। जो ये, जो आपका ये बीच में जो आपका बच्चों आंसर लिखा है ये दूसरे नंबर पे, ये आपका पहले वाले में भरा जाएगा। तो यहाँ पे आप भर देंगे, एक सेकेंड मैं भर, भर ही देती हूँ यहाँ पे क्योंकि आपको कन्फ्यूजन हो जाती है, लेकिन मैं नीचे, नीचे लिख के बताऊंगी आपको कैसे आंसर लिखने हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा डिगिंग, ठीक है।
उसके बाद then they saw stranger, फिर उन्होंने एक अजनबी देखा, who was badly wounded, जो बुरी तरह से जख्मी था, रनिंग टूवर्ड्स देम, उनकी तरफ आ रहा था। The king nursed him, राजा ने उनको उसकी देखभाल करी, एंड his wounds, और उसके जो घाव थे उनकी नर्स होता है मरहम पट्टी करना, उस पर मरहम पट्टी करी। Later the man told that, फिर बाद में क्या कराया, नर्स हिम एंड बैंडेज। यहाँ पे क्या आएगा बच्चों, ये जो खाली स्थान था यहाँ पे आ जाएगा आपका बैंडेज। यहाँ पे बैंडेज भर दीजिए, B A N D A G, यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा ना आपको, तो यहाँ पे मैं दोबारा से लिख देती हूँ, यहाँ से लिखना शुरू करती हूँ तो आपको समझ में आएगा। B A N D A G E D, bandage, ठीक है। पहले वाले में आपको पता ही था, यहाँ पे डिगिंग लिखा था हमने। अब तीसरा वाला क्या बचा, फिर बाद में क्या हुआ, उसने राजा को बताया। Later the man told that, फिर उस हर्मिट ने बताया, he was the king's enemy, वो जो आदमी आया था उसके पास, उसके ऊपर प्रहार करा था राजा के ऊपर, तो उसने बताया वो उसका शत्रु था और राजा को मारना चाहता था, वो जो आदमी था वहाँ पे जिसने छिपके वार किया था। As the king saved his life, क्योंकि राजा ने उसकी लाइफ बचा ली, he wanted to become his, और वो उसका क्या बनना चाहता था, सर्वेंट। जो तो तीसरा वाला है, तीसरे वाले में आ जाएगा, यहाँ पे आप भर देंगे सर्वेंट, ठीक है, ये आ जाएगा ऐसे। अब आ जाते हैं फोर्थ पैराग्राफ के। अब ये है आपका फोर्थ पैराग्राफ, देखिए यहाँ पे आपका फोर्थ है, ये लास्ट है स्टोरी का। तो अभी हमने देखा एक राजा था, उसके तीन क्वेश्चन थे, वो फिर हर्मिट के पास गया जब उसको आंसर नहीं मिला। हर्मिट के पास उस हर्मिट के पास वो जब जा रहा था, एक आदमी ने आक्रमण कर दिया, तो उस फिर राजा ने उसे बचा लिया, लेकिन उसको मारा नहीं, तो उसने बोला मैं राजा का सर्वेंट बनूंगा। अब आगे देखते हैं क्या होता है। The king repeated the questions to the before leaving. राजा ने फिर अपना जो क्वेश्चन था छोड़ने से पहले रिपीट किया, है ना, जो वो जब जाने वाला था वहाँ से, लीव होता है जाना, कहीं से हटना, अलग जाना, तो जब वो वहाँ से छोड़ने वाला था उसने रिपीट किया। To this the hermit said, और इस चीज़ पे, है ना, तो हर्मिट ने कहा, देखो बच्चों इसमें आपका कुछ फिल भी होना है, अभी बताती हूँ मैं क्या फिल होना है। देखो ये, ये क्लाउड है ना, यहाँ से भरना है। किंग ने रिपीट करा द क्वेश्चन टू द, किससे रिपीट करा, हर्मिट। तो पहले वाले में क्या आ जाएगा, हर्मिट आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। To this the hermit said that the king has already found his answer through his deeds. तो उसने बोला, जो साधु था उसने बोला कि राजा को पहले ही आंसर मिल गए हैं अपनी डीड से, डीड्स मतलब जो उसके काम थे उसकी वजह से। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा डीड्स, ठीक है। तो यहाँ पे आप भर देंगे D double E D S, deeds, है ना। यहाँ पे हर्मिट था, और तीसरे में आ जाएगा that is important now the most important person is the one whom he is currently with, और सबसे इम्पोर्टेंट पर्सन वो होता है जिसके साथ अब वो है। And the most important thing to do is doing good to that person, और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है उस इंसान के साथ अच्छा व्यवहार करना, जो भी आपके साथ है उस टाइम पे उसके साथ अच्छा व्यवहार करना सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है। तो राजा के तीनों क्वेश्चंस के आंसर मिल गए कि सबसे अच्छा काम क्या होता है, सबसे अच्छा पर्सन कौन सा होता है, तो उसने सब कुछ बता दिया। तो ये इस तरीके से भरेंगे। चलिए इसके आंसर अब मैं आपको बच्चों, हमने एक ऊपर काम छोड़ा था उसको भी कर लेते हैं। हमने करेक्टर्स लिखने थे यहाँ पे, चलिए करेक्टर्स लिख लेते हैं। तो स्टोरी में कौन कौन से करेक्टर थे लिखे। सबसे पहले तो आप लिखेंगे बच्चों, कौन था सबसे पहले? सबसे पहले आप लिखो राजा, है ना, अ किंग था, है ना। फिर उसके बाद आप लिख सकते हैं हार्मिट था, जिसकी वो कुटिया में गया था उससे आंसर पूछने, और एक वो उसका दुश्मन था, एनिमी, तो आप E N E M Y enemy, तो इसमें आप ऐसे भर देंगे। चलिए अब आपको मैं नीचे लिख के आंसर दिखा देती हूँ आपको कैसे कैसे भरना है, पर मैं आपको बता देती हूँ कौन सा इसके आंसर। देखिए ये पहला वाला है, इस जहाँ मैं नंबर वन लिखूंगी आप उसको पहला वाला मानेंगे, ये दूसरा वाला मानेंगे इसको आप, इसको ये जो तीसरा है ये तीसरा वाला मानेंगे इसको, और ये चौथा वाला, नीचे वाला जो है आपका ये आपका फोर्थ वाला है, ठीक है, ये आपका फोर्थ वाला है। तो अब इनके आंसर मैं आपको नीचे दिखा रही हूँ, आप उसके अकॉर्डिंग कर लेना। देखिए स्टूडेंट्स, मैंने आपके लिए यहाँ पर आंसर लिख दिए हैं, आप यहाँ से देख सकते हैं। करेक्टर में आप ये लिख देंगे, जो करेक्टर वो टीवी सा बना हुआ है जहाँ पे चैप्टर का नाम और वो लिखा हुआ है। उसके बाद जो आपका पैर पारा वन है, पैराग्राफ वन, उसमें ये हो जाएगा आपका, ये चारों इस सीक्वेंस में, पहले वाले में ये, दूसरे में, तीसरे में, चौथे में ये, और पारा टू जो है उसमें आप डिफरेंट सेटिस्फाई, फिर डिगिंग, और पैरा थ्री में आप इस तरीके से भरेंगे, पहले खाली स्थान में डिगिंग, फिर बैंडेज, फिर तीसरे में सर्व सर्वेंट, और पैरा फोर में आपके इस तरीके से आपको फिल करना है ब्लैंक्स को। ओके स्टूडेंट्स, मुझे पता है आप सब बच्चे अपना अपना अच्छे से काम कर लेंगे, तो आप सब लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर भी करेंगे, ठीक है, जिससे वो भी अपना काम कर लें जैसे आप काम कर रहे हो अपना, ठीक है। एक कमेंट लिख के बताना मुझे कि आपको वीडियो कैसी लगी, अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you students, have a good day.